नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज के इस नए ट्यूटोरियल में। अपने आज के ट्यूटोरियल में अपने स्क्रीन पर बनी हुई जो असेंबली आप देख रहे हैं ये Double Bearing assembly है। मेरे साथ आपने पहले भी इसे अलग अलग सॉफ्टवेयर्स पर बनाया है, तो आज हम इसे बनाएंगे AutoCAD 3D पर। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हमें पहले चार कंपोनेंट्स बनाने हैं। पहला जैसे कि ये हाईलाइट हो रहा है, ये है बेस, इसके ऊपर ये कैप लगी है और इन दोनों के बीच में ये जो दो सिलेंड्रिकल ऑब्जेक्ट्स हैं ये बुशेस हैं और इनकी टाइटनिंग के लिए हमने बोल्ट बनाए हैं, हेक्सागोनल हेडेड बोल्ट्स हैं ये। तो चलिए हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो पहले हम इस फाइल को क्लोज कर देते हैं। फाइल को क्लोज करने के बाद दोस्तों ये वो स्क्रीन है जो हमारे सामने तब आती है जब हम AutoCAD के आइकन पर डबल क्लिक करते हैं, मतलब पहली स्क्रीन होती है। यहाँ से हमने ये लिया, देखिए ये टेम्पलेट्स में या साइड में जो एरो बना इस पर क्लिक किया, ड्रॉप डाउन से हम acad.3d इस पर क्लिक करेंगे और नई फाइल ओपन होगी। देखिए मैंने अपने हर एक वीडियो में लगभग बताया AutoCAD के यहाँ पर जो ये आपको रिबन नज़र आ रहा है, ये इसको चेंज करेंगे हम। यहाँ से इसमें अभी 2D की कमांड्स हमें नज़र आ रही हैं, तो यहाँ ये देखिए वर्क स्पेस स्विचिंग है। यहाँ से हम जाकर 3D modelling पर क्लिक करेंगे। डिफ़ॉल्ट में आपको ये ड्राफ्टिंग एंड एनोटेशन ही नज़र आएगा, तो यहाँ से मैंने 3D modelling पर क्लिक किया और इसे चेंज कर लिया। देखिए ये चेंज होने के बाद इस तरह से हमें ये कमांड्स नज़र आती हैं। अब यहाँ से हम शुरू करते हैं इसे बनाना। तो पहले मैंने यहाँ से ले लिया फ्रंट प्लेन, ये देखिए ये फ्रंट व्यू, फ्रंट पर क्लिक किया, ये इस तरह से घूमकर हमें देखिए ब्लैक एंड वाइट दिखाई दे रहा है। अब यहाँ से हम ये जो व्यू क्यूब नज़र आ रहा है इस पर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, ये पैरेलल का ऑप्शन आएगा, इसे लेंगे। अब हम यहाँ पर अपना जो स्केच है वो बनाना शुरू करेंगे। <clears throat> तो स्केच बनाने के लिए यहाँ से मैं लाइन कमांड का इस्तेमाल करूँगा। अब यहाँ से देखिए क्लिक किया एक, और उसके बाद यहाँ से ऑर्थो मोड को ऑन किया, नीचे की तरफ आएंगे या यहाँ से हम ऊपर की तरफ जाते हैं और यहाँ क्लिक करूँगा मैं 50, और ये लाइन इस तरह से देखिए हमें नज़र आने लगी। और इस डायरेक्शन में आएंगे हम 20, ओके। फिर एंटर प्रेस करके कमांड से बाहर निकले। इसके बाद हम यहाँ से लेंगे एक ये लाइन पर फिर से जाते हैं दोबारा और यहाँ से ले लेते हैं, सॉरी ये ले लेते हैं 2 पॉइंट, 2 पॉइंट सर्कल लिया, एक क्लिक इस एंड पर किया और बिल्कुल सीधे जाते हुए एक क्लिक यहाँ से ऑर्थो ऑन है, ये ट्रैक करते हुए जाएंगे और यहाँ पर जो वैल्यू ले लेंगे वो हम ले लेंगे 30 की। देखिए ये 30 की वैल्यू ली तो ये R15 की एक रेडियस बन गई। अब यहाँ से हम ये क्वाड्रेंट मिला, इस डायरेक्शन में जाएंगे 20, नीचे इस डायरेक्शन में आएंगे हम, यहाँ से नीचे की तरफ आएंगे हम यहाँ से 20, फिर इस डायरेक्शन में भी जाएंगे 20 और फिर नीचे की तरफ आएंगे 30 और इस डायरेक्शन में आएंगे 45। यहाँ से हमने फिर दोबारा एंटर दबाया और कमांड से बाहर निकला। इसके बाद TR type करके डबल एंटर और ये इस तरह से। ओके <clears throat> चलिए अब यहाँ से आगे हमें बढ़ना है। यहाँ से मैं ये लाइन ले रहा हूँ और इस पॉइंट पर क्लिक किया, ऊपर की तरफ जाएंगे 10, एंटर, और इधर की तरफ जाएंगे 10, फिर एंटर, और यहाँ से ये क्लिक कर देंगे इस तरह से। एंटर दबाया, बाहर निकल आए। इसके बाद इस लाइन को सेलेक्ट करके इरेज कर देंगे, EX type करके डबल एंटर करेंगे और ये एक्सटेंड कर दिया। और इसके बाद शिफ्ट दबाया मैंने, शिफ्ट दबाऊंगा तो एक्सटेंड में होने के बावजूद ट्रिम का काम करने लगेगी ये कमांड, और मैंने शिफ्ट हटा दिया। अब देखिए ये एक्सटेंड कर रही है दोबारा, ये देखिए यहाँ से एक्सटेंशन हो रहा है, और जैसे ही मैंने शिफ्ट दबाया ये ट्रिम का काम करने लगी। तो ये इंटरचेंज हो जाता है शिफ्ट की दबाने से ट्रिम और एक्सटेंड में। अब यहाँ से हम ले लेते हैं मिरर के लिए MI enter, select object की बात हो रही है तो यहाँ से हमने ये विंडो बनाई और ये इतना ऑब्जेक्ट सेलेक्ट कर लिया, बीच वाली लाइन रहने देंगे और एंटर दबाया। इसके बाद एक क्लिक यहाँ और एक क्लिक यहाँ और एंटर दबाया, ये इस लाइन को सेलेक्ट करके इरेज कर दिया। अब अगला स्केच बनाएंगे हम। जो अगला स्केच बनेगा वो क्या होगा देखिए, मैंने यहाँ से एक सर्कल लिया, सेंटर रेडियस, और पहले क्या करते हैं कि इसको कॉपी कर लेते हैं। बाहर निकल गया मैं कमांड से, एस्केप दबाकर कॉपी कर लिया इसे, यहाँ कॉपी बना लिया। अब यहाँ से लेंगे सर्कल, सेंटर रेडियस, ये सेंटर और रेडियस की वैल्यू ले ली 25, फिर एंटर दबाया, फिर गए सर्कल में, ये वैल्यू 25। ओके, अब इसके बाद हमें <clears throat> trimming का काम शुरू करना है। तो ट्रिमिंग करने के लिए क्या करेंगे, तो TR double enter, ये दोनों हिस्सा ट्रिम कर दिया हमने। अब यहाँ से ये जो लाइन है यहाँ से हम क्या करते हैं कि इस लाइन को रिमूव कर देंगे और इसके बाद यहाँ से ये देखिए ये ट्रैक किया, यहाँ पर क्लिक कर दिया और इस डायरेक्शन में आएंगे हम 15 ऊपर, ये इस तरह से चलेगा, यहाँ क्लिक कर दिया। अब कमांड से बाहर निकले और फिर से गए लाइन में, ये इस तरह से देखिए ट्रिम किया और ये लाइन पूरी चली गई। यहाँ से हम दोबारा ये बनाया। <clears throat> इसके बाद MI enter, select object में ये तीनों एंटर और उसके बाद एक क्लिक ऊपर एक क्लिक नीचे, एंटर दबा के कमांड से बाहर निकल आए। इसके बाद इस लाइन को हटाया और यहाँ से अब हम TR double enter use करेंगे और ये देखिए इसे हटाया और यहाँ से ये हिस्सा भी ट्रिम कर दिया, ये हिस्सा भी ट्रिम कर दिया और सेलेक्ट करके सबको इरेज कर दिया। अब यहाँ से आगे बढ़ते हुए ये बन गया हमारा स्केच। ओके, अब अगला स्केच शुरू करते हैं हम। ये होगा कैप का, ये तो बेस का बन गया। यहाँ से कैप बनाने के लिए हम ये रेक्टेंगल लिया मैंने और कहीं पे क्लिक किया, D type किया, एंटर प्रेस किया और 140 एंटर और उसके बाद 25 एंटर, ये हो गया। और इसके बाद कहीं पे भी क्लिक कर दिया और कमांड से बाहर निकल आया। इसके बाद यहाँ से ये लिया मिड पॉइंट और ये मिड पॉइंट ऐसे हो गया। अब O type करके एंटर प्रेस किया, 35 टाइप करके एंटर प्रेस किया और ये लाइन को मैंने 35 mm इधर और 35 mm दूसरी साइड ऑफसेट करके कमांड से बाहर निकल आए। सर्कल पर क्लिक किया, एक क्लिक इस सेंटर पर और यहाँ ले लिया मैंने कितना, 15 एंटर और सेम यही इसे ही यहाँ से उठाया और यहाँ से उठाकर यहाँ कॉपी कर दिया। अब इसके बाद ट्रिम, ये लाइन और ये लाइन और ये लाइन, इन तीनों को सेलेक्ट करके इरेज कर दिया। अब इसको कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, इसकी कॉपी करके इसको साइड में रखा। अब यहाँ से ये देखिए सर्कल कमांड में जाएंगे दोबारा, सेंटर रेडियस ये लिया और 25, फिर से इस सेंटर पर भी 25। ओके, अब ट्रिमिंग करते हैं। ये हिस्सा ट्रिम हो जाएगा, ये हिस्सा ट्रिम हो जाएगा, ये चला जाएगा, ये सब देखिए ये रिमूव करना है हमें, और ये इस तरह से। अब हमें क्या करना है कि यहाँ से REG enter, सबको ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया, एंटर, ये रीजन में कन्वर्ट हो गया। यहाँ से हमने होम पर क्लिक किया, अननेम्ड WCS EXT enter किया, इसे लिया 60 mm और फिर से EXT enter 60 mm, EXT enter, इसको और इसको एक साथ सेलेक्ट करते हैं, एंटर दबाएंगे 10 mm। ओके, ये हो गया। अब देखिए यहाँ पे हमें इसको अपनी जगह पे रखना कैसे है। यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ कि देखिए जो इससे पहले के वीडियोस में आपने जो देखा है कि हम हर कॉर्नर राउंड करते हैं, इसमें अगर हम हर कॉर्नर राउंड करेंगे तो हमें बहुत समय लग जाएगा और वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, तो मैं उसे अवॉइड करूँगा, मैं राउंड नहीं करूँगा। M type करके एंटर प्रेस किया और यहाँ से ये देखिए ये जो मिड पॉइंट दिख रहा है इस पर क्लिक किया और इस वाले मिड पॉइंट पर ये यहाँ ये रख दिया। ऐसे ये देखिए ये प्लेसमेंट हो गया इसका। अब इसके बाद हमें इसे मिरर करना होगा, तो हम क्या करेंगे, 3D mirror use करेंगे। तो 3D mirror के लिए मैंने 3DMI type किया और एंटर प्रेस किया, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट पर क्लिक किया, एंटर प्रेस किया और इसके बाद एक क्लिक यहाँ, एक क्लिक ये मिड पॉइंट पर और एक क्लिक इस मिड पॉइंट पर और उसके बाद एंटर। देखिए दूसरी साइड अपने आप ये मिरर हो गया। ओके, अब इसे यूनियन कर देंगे, ये यूनियन हो गया। इसके बाद यहाँ से मूव, ये ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट किया, ये पीछे वाला जो मिड पॉइंट है इस पर क्लिक किया और यहाँ आगे वाले ये मिड पॉइंट पर ऐसे रख दिया। इसके बाद इसे भी 3D mirror करते हैं, 3DMI enter, select object enter. इसके बाद एक क्लिक इस मिड पॉइंट पर, एक क्लिक इस मिड पॉइंट पर और एक क्लिक इस मिड पॉइंट पर और एंटर। ये देखिए यहाँ से इस तरह से ये इसके बाद UNI enter, select object enter, ये इस तरह से ये प्लेसमेंट हो गया। अब हमें क्या करना है, यहाँ से हमने M type करके एंटर प्रेस किया और यहाँ से ये मिड पॉइंट लिया और इस मिड पॉइंट के ऊपर ऐसे ये इसको प्लेस कर दिया, देखिए। ओके, चलिए अब हमें इस पे होल भी करना है और बुश भी बनाना है। तो पहले वाले कंपोनेंट की थिकनेस 25 थी और 30 mm और हमें चाहिए, तो अब हम जो होल करेंगे वो 25 और 30 यानी कि 55 mm डीप होल बनाएंगे, इस फेस पर बनाएंगे जो इन दोनों कंपोनेंट्स को आर पार करता हुआ जाएगा। तो यहाँ से हम ले लेते हैं टॉप प्लेन, राइट क्लिक करके पैरेलल कर दिया। अब यहाँ से हम ले लेंगे सर्कल सेंटर रेडियस, ये हमने बनाया, वैल्यू दे दी इसकी हमने 5 रेडियस की। और फिर इसके बाद यहाँ से नीचे की तरफ आएंगे 30, इस डायरेक्शन में जाएंगे 60, फिर इस डायरेक्शन में आएंगे 15 और एंटर दबाकर बाहर निकल आएंगे। फिर इसी सर्कल को हम कॉपी करेंगे यहाँ और एक कॉपी यहाँ पर होगी। ओके, इसके बाद MI enter, select object enter, एक क्लिक इधर एक क्लिक इधर, एंटर। इसके बाद फिर से MI enter, select object, इस बार ये तीनों सर्कल को सेलेक्ट करेंगे और एंटर दबाएंगे, फिर एक क्लिक यहाँ और एक क्लिक यहाँ। तो ये हमें जो लोकेशन पे हमें रखने हैं वो यहाँ पे होल हमें मिल गए। अब यहाँ से हम होम पर क्लिक करेंगे। होम पर क्लिक करने के बाद हम यहाँ से ये ले लेते हैं एक रेफरेंस। रेफरेंस हमारे पास देखिए ये इस पॉइंट का यहाँ वाला है, तो यहाँ से हम क्या करते हैं कि सेंटर में ले लेंगे। यहाँ से हमने ये ले लिया मिड पॉइंट और ये हो जाएगा आपका 60 और 10 20, ये 80 mm। अगर हम 80 लेते हैं तो ये पूरे फेस को देखिए कवर कर रहा है ये। इसके मिड पॉइंट पर हम उठा के रख देंगे इसे, EXT enter, 1 2 3 4 5 6। प्रेस पुल इसलिए नहीं यूज़ कर सकते क्योंकि प्रेस पुल अगर हम यूज़ करेंगे तो ये दोनों ऑब्जेक्ट अलग अलग हैं, एक में होल होगा एक में नहीं होगा। एंटर दबाया मैंने, ऊपर की तरफ नहीं इसे नीचे की तरफ ले जाते हैं। ये उठा के इसको हमें ले जाना है 25 और 30 यानी कि 55, एंटर। ये ऊपर की तरफ चला गया है। तो चलिए कोई बात नहीं, हम इसको अब क्या करेंगे कि ये जो लाइन हमें नज़र आ रही है ये तीनों, इन पर क्लिक किया और यहाँ से ये डायरेक्शन चूज़ किया और ऊपर लेकर जाएंगे कितना, 55। तो ये ऊपर आ गई लाइनें। अब हमें रेफरेंस आराम से मिल जाएगा। यहाँ से मैंने मूव कमांड यूज़ करूँगा, एम एंटर किया, 1 2 3 4 5 6 सेलेक्ट किया, एंटर दबाया। अब यहाँ से ये देखिए, ये है हमारा पिक पॉइंट, ये बेस पॉइंट है। यहाँ से उठाया और यहाँ पर ये है जो मिड पॉइंट, ठीक है, यहाँ रख दिया। अब ये सारे के सारे इसमें मर्ज हो गए। अब यहाँ से हम ले लेते हैं रियलिस्टिक की जगह वायर फ्रेम। वायर फ्रेम में जाएंगे, इसके बाद हम ले लेंगे क्या, इसे सेलेक्ट किया, इसे सेलेक्ट किया, इसे सेलेक्ट किया और इसे सेलेक्ट किया, इसे सेलेक्ट किया, ओके। और यहाँ से हमने क्या किया, पहले तो ग्रुप एंटर, देखिए अब ये एक साथ एक ऑब्जेक्ट हो गए, एक ग्रुप में कन्वर्ट हो गए। देखिए एक पर क्लिक किए सभी सेलेक्ट हो रहे हैं। अब यहाँ से इसकी एक कॉपी हम बना लेते हैं। कॉपी बनाना इसलिए ज़रूरी है कि अभी बनाते बनाते मेरे दिमाग में ये आ गया कि हाँ ये हमें कहीं गड़बड़ इसमें हो सकती है, तो हम क्या करेंगे, इसको दोबारा अगर हमें चाहिए होगा दोबारा तो बनाएंगे नहीं, तो ये लिया मैंने मिड पॉइंट और इसको यहीं पर अपनी जगह पर प्लेस कर दिया जहाँ से हमने उठाया था। अगर हम इसे पहले भी कॉपी करके उठाते तो हमें ये ना करना पड़ता। तो ये हमने इस तरह से ये कंट्रोल जेड किया मैंने इसे कॉपी से पहले यहाँ तक लेकर आया, ये कंट्रोल वाई, तो ये हो गया आपका भी ग्रुप में कन्वर्ट हो गया ये। यहाँ से मैंने कॉपी किया इसे और थोड़ा सा टिल्ट किया, ये जो ऊपर वाली लाइन है इसका मिड पॉइंट ले लिया हमने, ये मिड पॉइंट लिया और यहाँ से ये जो एंड पॉइंट है इस पर रख दिया। अब ये सही जगह पर रखे हैं, पिछली बार रखने में थोड़ी दिक्कत हुई थी। अब देखिए क्या करेंगे कि यहाँ से सब्ट्रैक्ट करते हैं, SUBT enter, ये ऊपर वाले से हमें इसे सब्ट्रैक्ट करना है, या पहले हम नीचे से करते हैं। मैंने एस्केप दबाया, SUBT दोबारा दबाया, ये है कैप, कैप को सेलेक्ट किया, सॉरी कैप नहीं, ये है बेस, एंटर दबाया, इसके बाद इसे सेलेक्ट किया और एंटर दबा दिया। तो देखिए ये नीचे होल हो गए हैं, ऊपर से गायब हो गए हैं। अब हमें दोबारा क्या करना है, इसको प्लेस करना है अपनी जगह पे। यहाँ से फिर मैंने आपकी मूव ले लिया, अब मूव ले लें क्योंकि इसके बाद हमें ज़रूरत नहीं है। सेलेक्ट ऑब्जेक्ट किया, ये यहाँ से उठाया और फिर जो है हमने रेफरेंस लाइन कौन सी बनाई थी, ये वाली, देखिए इसके मिड पॉइंट पे यहाँ पे रख दिया, ये फिर अपनी जगह पे जाके बैठ गए। अब दोबारा हमें सब्ट्रैक्ट करना है, SUBT enter, इस बार हमने ले लिया कैप, एंटर और सेलेक्ट ऑब्जेक्ट्स ये वाले, एंटर। अब ये देखिए होल दोनों में हो गए, ऊपर नीचे दोनों में इस तरह से हमें नजर आ रहे हैं। तो ये इसमें एक्चुअली बाकी जो सॉफ्टवेयर्स हैं उनसे ज़्यादा हमें दिमाग इसमें यूज़ करना पड़ता है अपना, कि इसमें किस तरह बनाया जाए, क्योंकि इसमें रिसोर्सेज कम है, बाकी सॉफ्टवेयर्स के मुकाबले रिसोर्सेज कम है। तो ये देखिए ये इसमें दोनों पार्ट्स में, मतलब आपका कैप में और बेस दोनों में एक साथ इसमें होल हो गए। अब हमें क्या करना है कि दो बुशेस बनाने हैं, एक बुश बनाना है और एक बोल्ट बनाना है। तो देखिए बोल्ट में भी मैं थ्रेड नहीं बनाऊंगा, क्योंकि थ्रेड बनाऊंगा तो उससे वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा। तो मेरी कोशिश यही है कि केवल उसका बोल्ट का कॉलर और शैंक बना के इसमें फिट कर दें हम। तो यहाँ से लिया मैंने क्या, बुश बनाने के लिए ले लेता हूँ मैं राइट प्लेन इस तरह से पैरेलल। अब बुश बनाने के लिए हमें करना क्या है, रिवॉल्व करना है ऑब्जेक्ट को। यहाँ से ये हो गई सेंटर लाइन, ये जाएंगे हम इधर से, कंट्रोल जेड लिया मैंने, मैं फिर से बना रहा हूँ देखिए यहाँ से। अब ये लाइन पर गए, यहाँ से हमने ये ले ली लाइन, सेंटर लाइन हो जाएगी आपकी 90 mm की, और इस डायरेक्शन में हम जाएंगे कितना, 11 mm, और फिर इस डायरेक्शन में आएंगे हम कितना, 90 mm, और फिर इस डायरेक्शन में जाएंगे हम, इसको यहीं छोड़ देते हैं, बाहर निकल आते हैं। इसके बाद हम फिर यहाँ से ये देखिए इस पॉइंट से जाएंगे 4 mm, और फिर इस डायरेक्शन में आएंगे हम कितना, 80, और फिर इस डायरेक्शन में आएंगे यहाँ से आ जाएंगे हम, देखिए यहाँ से ये 15 है तो 5 इधर जाएंगे, और फिर इस डायरेक्शन में आएंगे हम 10, और ये ऐसे यहाँ जुड़ जाएगा। ओके, इरेज कर दिया, सॉरी कंट्रोल जेड, सिर्फ इसे इरेज करेंगे। अब REG enter, select object enter, अब REV enter, select object enter, एक क्लिक यहाँ और एक क्लिक यहाँ और एंटर। ये बन गया हमारा बुश इस तरह से। अब बुश में चैम्फर कर लेते हैं लगे हाथ हम यहाँ से सॉलिड, ये हो गया चैम्फर। चैम्फर में दो ही फेस, जो दो ही एजेस करनी है तो इसलिए हम उसे कर लेते हैं। D enter, 1 enter, 1 enter और एक और दो, दूसरी नहीं हो रही तो यहीं से डबल एंटर किया और फिर से गए चैम्फर में। इस बार डिस्टेंस देने की ज़रूरत नहीं है, ये लिया डबल एंटर, ये देखिए ये भी चैम्फर भी हो गया, ये बुशेस हो गया इस तरह से। अब इन्हें प्लेस करना है इनकी जगह पर, तो यहाँ से अननेम्ड WCS M type करके एंटर प्रेस किया, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट एंटर। अब क्या करेंगे कि देखिए यहाँ इस फेस पर जाएंगे तो इसका सेंटर शो होगा, ये दिख गया, यहाँ से उठाया, मूव कमांड यूज कर रहा हूँ मैं। अब हम जब यहाँ पर जाएंगे, ये देखिए, तो ये इसका सेंटर शो हो रहा है, तो यहाँ रख दिया, ये देखिए अपनी जगह पर ये बुश फिट हो गया। अब यहीं से हम कॉपी करेंगे, CO enter, select object, यहाँ से उठाया और ये देखिए ये सेंटर शो हो गया, इस पर रख दिया, एस्केप, और ये देखिए ये फिटिंग हो गई बुशेस की। इरेज कर देंगे इस लाइन को। अब हमें दोस्तों बनाना है क्या, बोल्ट। बोल्ट बनाने के लिए हम यहाँ से होम और यहाँ से ले लिया हमने front plane, right click parallel. अब हम यहाँ से बोल्ट बना लेते हैं। तो बोल्ट बनाने के लिए हम एक्चुअली हमें हेक्सागोनल हेडेड बोल्ट बनाना है, तो हम यहाँ से जाएंगे पहले टॉप पर पैरेलल, यहाँ से हम ले लेते हैं पॉलीगन। पॉलीगन किधर है, यहाँ से ये रहा पॉलीगन। नंबर ऑफ साइड्स 6 ले ली और स्पेसिफाई सेंटर ऑफ पॉलीगन कहीं पे भी क्लिक कर दिया, इंस्क्राइब्ड इन सर्कल, और रेडियस हमने ले ली कितनी, उसका हमें डायमीटर लेना है 10, तो इसका हमने ले लिया कितना डायमीटर 8। अब इसके बाद हमने एक बना लिया सर्कल, सी एंटर किया और इसी के भीतर एक सर्कल बनाया, रेडियस रखी 5। तो ये बोल्ट बनाना है हम इससे, यहाँ से होम पर आ गए। अब यहाँ हम क्या करेंगे कि EXT enter, select object enter, ऊपर लेकर जाएंगे कितना, इसे ले जाते हैं हम टोटल 55 था तो ये हम ले जा रहे हैं कितना 50, 50 भी नहीं, इसको हम ले जाते हैं 45। ओके, अब यहाँ से EXT enter, नीचे की तरफ 10। अब इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से यूनियन कर लेते हैं, UNI object को सेलेक्ट किया, ये यूनियन हो गया। अब यहाँ से 3DRO enter, select object enter. अब ये देखिए एक्सेस जो नज़र आ रहा है, इस पर क्लिक किया और ले लिया 180। ये देखिए इस तरह से ये अब सीधा हो गया। अब यहाँ से करना कुछ नहीं है, बस कॉपी करने के लिए इसको थोड़ा सा टिल्ट करेंगे यहाँ से। ये देखिए सेंटर इधर से मिलेगा हमें, ये रहा सेंटर, यहाँ से उठाएंगे और अभी देखिए हमें सेंटर यहाँ पे भी मिलता जाएगा। 1 2 3 4 और ये रहा 5 और ये 6। एस्केप दबाया, कमांड से बाहर निकले। देखिए इस वीडियो को मैंने छोटा करने के लिए ही केवल इन सब चीज़ों को अवॉइड किया है। थ्रेड कैसे बनता है, बोल्ट, एलन बोल्ट वाले वीडियो में आप लोग देख चुके हैं पहले ही, तो उसको ना बनाते हुए मैंने इसे ऐसे ही लगा दिया है। अब हम इसमें अपीयरेंस वगैरह चेंज कर लेते हैं। तो यहाँ से पहले तो मैं क्या करता हूँ, व्यू में जाकर ये UCS को व्यू में गए और ये UCS icon को हटा दे रहा हूँ। अब होम, अब इसका अपीयरेंस अगर हम चेंज करना चाहें तो यहाँ से मैनेज मटेरियल ब्राउज़र, ये व्यू में मिलेगा हमको। मटेरियल ब्राउज़र पर क्लिक किया। अब यहाँ से हम इसका लुक जो है वो थोड़ा चेंज कर देंगे, रियलिस्टिक लाने की कोशिश करेंगे। हालांकि मटेरियल के साथ साथ ये काफ़ी हद तक बैकग्राउंड पर भी डिपेंड करता है कि वो कैसा दिख रहा है, क्योंकि ये काफ़ी हैवी चलता है यहाँ पर जब हम मटेरियल्स यूज़ करते हैं। तो यहाँ से मैंने ले लिया ब्रास, ये है ब्रास, यहाँ से ये ये देखिए इस तरह का दिखाई दे रहा है। ये वाला ट्राई करते हैं। इसके बाद ये तीसरा वाला, तो थोड़ा सा लाइट होना चाहिए। ये ठीक है हमारे लिए ये वाला। और इसको भी ले लिया हमने यहाँ से। ये देखिए ये ब्रास हो गया। इसके बाद इसमें जो वो बने हैं, बस ड्रैग एंड ड्रॉप करना है उस कंपोनेंट पे हमें। यहाँ से हमने ले लिया कॉपर और कॉपर ऐड करते हैं। ये देखिए ये ट्राई करते हैं, थोड़ा सा लाइट हो बस, मुझे नहीं लगता इससे लाइट इसमें मिलना है हमें। तो ये हम एक बार ये ट्राई करते हैं। ये काफ़ी चमकीला है लेकिन इसमें डार्क नज़र आ रहा है, तो यही वाला कलर हमने ले लिया। अब यहाँ से match MA enter select object, ये देखिए ये दोनों प्रॉपर्टीज मैच कर गई। और अगर इन्हें हम बोल्ट्स को चेंज करके स्टील में करना चाहें तो स्टील ले लिया हमने, यहाँ से ये ड्रैग किया इस पर, ये देखिए स्टील में कन्वर्ट हो गए। यहाँ से कैंसिल कर देते हैं। मैच MA type करके एंटर प्रेस किया, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट पहला ये वाला। अब इसके बाद बाकी सबको सेलेक्ट करेंगे तो ये देखिए ये यहाँ पे इनकी अपीयरेंस चेंज हो जाएगी। इसमें एक दो चीज़ें अवॉइड की गई हैं। एक तो मैंने कोई कॉर्नर राउंड नहीं किया जैसे कि पहले वीडियोस में आपने देखा है, सिर्फ कट शॉर्ट करने के लिए। और इन सब चीज़ों को अगर मैं इनकॉर्पोरेट करता इस वीडियो में तो वीडियो काफ़ी लंबा हो जाता। तो दोस्तों ये थी double bearing assembly in AutoCAD 3D। अगर आपको दोस्तों ये वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशंस पाने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। और इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी हो तो प्लीज़ उसे कमेंट सेक्शन में डालें। Thank you.